मीडिया रिपोर्ट्स और सेटेलाइट इमेजरी से अब ये स्पष्ट है के मोदी सरकार देश की सीवाओं की रक्षा करने में विफल साबित हो रही है भारत की सुरक्षा के साथ खिलवाड और समझोता किया जा रहा है प्रशन ये है कि क्या मोदी सरकार सो रही है जब चीन डोकलाम प्लेटू पर कब्जा किये है जो उत्तर पूरव के सब राज्यों और देश की सुरक्षा के लिए गंभीर चिंता का विशे है ऐसे में क्या प्रधानमंत्री जी और विदेश मंत्री जी ने अपने भिन-भिन बयानों से देश को गुम्रहा किया है India's national security and strategic interests are being compromised as is now apparent from satellite imagery as also media reports available in public domain it is most unfortunate that Modi government has been caught snoozing while the Chinese have occupied the Doklam plateau as per news reports and satellite imagery and are planning a repeat of Doklam 2.0 type of face-off Prime Minister Shri Narendra Modi ji who has mastered the art of electoral rhetoric has miserably failed to ensure full protection of our borders Bharatiy Rashi Congress का सदैव ये मानना रहा है कि डोकलाम के मुद्दे पर भिन-भिन राजनितिक राय नहीं हो सकती राश्ट्रिय सुरक्षा और देश की सीमाओं की सुरक्षा और देश के सामरिक हितों की सुरक्षा केवल एक मात्र यही राय सभी राजनितिक दलों, समुहों और व्यक्तियों की हो सकती है पर जिस प्रकार से सेटलाइट इमिजरी अब उपलब्द है और जिस प्रकार से मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं उन से ये साफ है कि चीन ने डोकलाम प्लेट्यू के एक बड़े हिस्से पर दुबारा अपनी सेनाओं सहित पर्मानेंट कबजा कर लिया है ऐसे में प्रशन ये उठता है कि भारत सरकार क्या कर रही है चार या पांच महित्पूर्ण बाते हैं जो देश के समक्ष भारती राष्ट्रिय कॉंग्रिस की और से हम रखना चाहेंगे सेटलाइट इमिजरी और मीडिया रिपोर्ट सब ये दिखाती है कि किस प्रकार से चीन ने भारत की सीमा के साथ आकर डोकलाम प्लेट्यू पर कबजा किया है ये एक सेटलाइट इमिजरी है जो हमने ली है जिसकी प्रतिलिपी मैं आपको दे रहा हूँ जिसके अंदर आप ये पाएंगे कि ये ये भारत है और इस प्रकार से चीन ने आकर ये सब जो कबजा है वो यहां नजर आ रहा है प्रतम दृष्टी से केवल इतना ही नहीं अगर आप इसको आगे देखें तो ये पाएंगे कि चीन दुआरा डोकलाम प्लेट्यू में साथ हेलिपैड बना लिए गए हैं कॉंक्रीट पोस्ट बना ली गई हैं नई ट्रेंचेज बना ली गई हैं फौज के लिए कई आर्मर्ड वेहिकल कई दर्जन आर्मर्ड वेहिकल जो फौज इस्तेमाल करती है चीन की फौज के वो वहां मौदूद हैं एक मेकिनाइज रेजिमेंट चीन की वहां मौदूद है और ऐसा आभास है के दूसरी मेकिनाइज रेजिमेंट भी टेंट्स के नीचे मौदूद हो सकती है दो मेजर पार्किंग एरिया बनाए गए है सड़क बनाने के लिए टेपर और दूसरी मशीनरी सब उपलब्ध है और टैंक ट्रांसपोर्टर्स जो हैं जो टैंक के आवागमन के लिए इस्तेमाल होते हैं वो वहां पर मौदूद है और इतना ही नहीं एक दो मंजिल का अब्जर्वेशन टावर जो दूर तक भारत की फौज की सारी मूमिंट को देख सकता है उसकी कंस्ट्रक्शन कर ली गई है और ये दस से असी मीटर दूर भारत की सेनाओं से है दूसरी सेटेलाइट इमिजरी जो मीडिया रिपोर्ट्स में अब रिलीस की गई है उसमें ये साफ नजर आता है कि पीपल्स लिबरेशन आमी चीन की आर्मी के टेंट्स कहां पर है फुट ट्रैक्स कहां पर है स्मॉल वेहिकल्स कहां पर है और पिछली बार जो भारत और चीन की सीमाए जहां थी फौज जहां एक दूसरे के सामने खड़ी थी ये उसके भी बहुत नजदीक है ये सेटेलाइट इमिजरी हम आपको रिलीस कर रहे हैं ये बिल्कुल साफ इस से दर्शाता है प्रशन ये है कि क्या भारत सरकार देश के प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी और रक्षा मंतरी जी क्या वो इस सारी चीन की गतिविदियों और चीन की फाज के द्वारा बनाए गए स्ट्रक्चर्स अपनी फाज की मूवमेंट्स उनके द्वारा टैंक ट्रांसपोर्टर्स उनके द्वारा टू स्टोरी टावर्स उनके द्वारा हैली पैड्स उनके द्वारा मेकेनाईज र दुरक्षा के लिए मोदी सरकार क्या कर रही है देश जानना चाहता है अगस्त 28 2017 को दूसरा प्रशन ये है विरेश मंत्राले ने एक बियान जारी करकर ये कहा था कि डोकलाम एक पॉइंट जीरो विवाद के बाद हिंदुस्तान और चीन दोनों की जो फौज हैं वो एक्सप कि डिशियस डिसेंगेजमेंट कर रही हैं यही नहीं विदेश मंत्री जी ने संसक के अंदर भी इसी प्रकार का ब्यान दिया था जब हमने एक कहा कि वो क्या समझोता या मसोदा है उसकी डिटेल्स बताईए तो विदेश मंत्री जी ने कहा कि मैं देश को आश्वस्त करना चाहती हूं कि दोनों फौज अपने अपने स्थान पर वापिस चली जाएंगी कोई कारण नहीं था विदेश मंत्री जी के बयान पर विश्वास ना करने का उसके फौरण बाद चाइनीज फौरण मिनिस्ट्री ने ये कहा कि चाहे उनकी फौज वापिस गई प्रंतु वो दो कलाम में अभी भी पेट्रोलिम करते रहेंगे मुजूदा जिस प्रकार से चीन की फौज ने संभावित तोर से ये सारा कबजा किया है इसके बाद विदेश मंत्री जी और भारत सरकार का भारत की सुरक्षा और हमारे सामरे खितों की सुरक्षा के बारे में क्या स्टैं है कि देश जानना चाहेगा ऐसे में जो डोकलाम के ट्राइ जंक्षन का विवाद है जिससे चिकन्स नेक जो हमारे लिए सामरे द्रिष्टी से उत्तर पूरव के पहुंच के लिए सबसे जरूरी है क्या वो कहीं खत्रे में तो नहीं पढ़ जाएगा ये चिंता हम जाहिर क चाहते हैं कि चौथा अक्टूबर 2017 में प्रधानमंत्री जी ने एक पब्लिक रैली में एक सारवजनिक तोर से उन्होंने डोकलाम को लेकर एक तरह से जीत डिकलेर की जो बहुत अच्छी बात है देश के लिए और दिसंबर 24 2017 को हमारी विदेश मंत्री श्रिमती शुष्मा सवराज जी ने ये कहा कि चीन ने डोकलाम में कोई कंस्ट्रक्शन नहीं की है ऐसे में ये सेटलाइट इमेजरी जो मीडिया के अंदर रिलीस की गई है और ये पहला सेटलाइट इमेज जो सारवजनिक तोर से उपलब्द है जो हमने भी उसी सेटलाइट इमेजरी से लिया है क्या ये नहीं दर्शाते के चीन की फौज इस प्रकार से यहां भुटान है यहां भुटान है यहां हिंदुस्तान है चीन की फौज इस सरह से बिल्कुल हमारी सीवा के पास तक आकर क्या उन्होंने कबजा कर लिया है क्या ये सेटलाइट इमेजरी सही है और अगर ये सही है तो क्या प्रधानमंत्री जी और विदेश मंत्री जी का आशवाशन गलत था इस बारे में अब वो क्या कदम उठाने वाले हैं आखिर में ये भी सही है के प्रधानमंत्री जी ने 2014 के संसद्य चुनाव से पहले कई बार तदकालीन कॉंग्रेस सरकार को ये कहा कि अगर वो प्रधानमंत्री होते तो लालांख दिखा कर चीन से बात करते सच्चाई ये भी है के इस वरश चीन के सैनिकों द्वारा भारत की लाइन ओफ कंट्रोल का उलंगन 48 परतीशत अधिक बढ़ गया 2017 में 415 बार चीन की फाज और चीन के सैनिकों ने हमारी सीमाओं का उलंगन किया जो 2016 में 271 बार था ऐसे में इस सारी बात को रोकने के लिए मोधी सरकार और भारत सरकार क्या करने वाली है और इन सब के बैक ग्राउंड में जिस परकार से चीन ने अरुनाचल प्रदेश में जो भारत का अभिन अंग है वहाँ एक पॉइंट तीन किलोमीटर रोड बनाने की एक जबरन कोशिश की जिसे बाद में हमारी बहादूर सेना ने रोक दिया इस सारे माहौल के बारे में जो पैदा हो रहा है प्रदान मंतरी जी का पक्ष क्या है कॉंग्रेस पार्टी का हमेशा ये मानना रहा है कि डोकलाम विवाद और चीन के साथ जो हमारे अन्य सीमा के विवाद है वो हमारे सामरी खितों की सुरक्षा के पक्ष में बादचीत से और डिप्लोमेसी से उन्हें सुलजाया जाना चाहिए अब निर्ने मोदी जी को करना है कि इन सारी बातों के चलते जब एक महतवपूर्ण राष्ट्रिय सुरक्षा का मुद्दा सामने आया है और डोक्लाम में चीन के की फौज इस परकार से मुद्द है तो देश को वो बताएं कि मुद्दा सरकार राष्ट्रिय सुरक्षा की और हमारी सीमाओं की सुरक्षा के लिए क्या कदम उठाने वाली है कॉंग्रेस पार्टी की और से हम गहन चिंता जाहिर करते हुए सरकार से जबाब मागते हैं कॉंग्रेस